स्पेसशिप सुन के तुम्हारे दिमाग में क्या आता है?
स्पेसशिप।
हाँ हाँ, स्पेसशिप सुन के तुम्हारे दिमाग में क्या आता है?
स्पेसशिप।
हाँ भाई, स्पेसशिप सुन के सुन के
हाँ यार, स्पेसशिप सुन के मेरे दिमाग में स्पेसशिप ही आती है।
मेरे दिमाग में तो तीन चीज आती है।
क्या?
koi mil gaya.
भाई।
सॉरी, मजाक कर रहा था भाई। अच्छा, koi mil gaya देखी है?
हाँ हाँ देखिए,
इस मूवी का नाम koi mil gaya क्यों है?
क्योंकि इसमें ऋतिक जादू द एलियन से मिलता है।
तो वो ये गाना Preity Zinta के साथ क्यों गाता है?
कौन सा गाना?
अरे वही, koi mil gaya.
देखो, जो फिल्मों के टाइटल्स होते हैं वो मूवी की थीम के बारे में हिंट करते हैं, और जो उनके टाइटल ट्रैक्स होते हैं वो मूवी की थीम को एम्फेसाइज करते हैं। ये बात सच है कि ऋतिक प्रीति से मिलता है, बट अल्टीमेटली वो जादू से मिलता है जो उसको सुपर पावर्स देता है, जिससे उसकी लाइफ ड्रास्टिकली चेंज हो जाती है। अगर तुम koi mil gaya के टाइटल को ध्यान से देखो तो यार कोई के बाद तीन डॉट्स हैं, उसके बाद मिल गया आता है, और जो तीन डॉट्स होते हैं उनको हम इलिप्सिस बोलते हैं, जो कि जो मूवी का टाइटल है उसको बहुत ही ज़्यादा सस्पेंसफुल बनाता है। इसीलिए मूवी का नाम koi mil gaya नहीं है, इस मूवी का नाम है koi mil gaya.
पानी पियोगे?
नहीं नहीं thanks.
पी लो यार, थक गए होगे बोलते बोलते।
नहीं thanks, इसमें थकने की कोई बात नहीं है, ये हमारा पैशन है, पैशन। पैशन समझता है ना आपको?
हाँ ये कर लो, पहले कर लो। अच्छा तो कैसी लगी तुम्हें koi mil gaya?
बहुत अच्छी थी एक्चुअली।
थोड़ा यार खुल के बताओ। तुम अपने आप को कहते हो ना सिनेफाइल, मूवी लवर, तो थोड़ा खुल के बताओ।
मुझे फिल्म के डायरेक्शन से लेकर इसकी स्टोरी लाइन, कास्टिंग और बैकग्राउंड म्यूजिक और जो सॉन्ग्स थे भाई वो बहुत अच्छे लगे। मगर जो सबसे ज़्यादा काबिल तारीफ़ चीज़ थी कि एक हॉलीवुड मूवी से आइडिया उठाकर उसमें बॉलीवुड का जो फ्लेवर ऐड किया है, गजब।
एक मिनट एक मिनट, तुम ये कह रहे हो कि koi mil gaya किसी हॉलीवुड फिल्म की कॉपी है?
पूरी तरह तो मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन हाँ मूवी का प्लॉट कॉपीड है।
कौन सी फिल्म से कॉपीड है?
Oscar winning Steven Spielberg directed movie E T the extraterrestrial से।
ओ, स्पीलबर्ग से चुराया है।
हाँ
तो यार इसका मतलब koi mil gaya के राइटर्स कॉपी राइटर्स थे।
हाँ।
यार मजाक कर रहा हूँ यार, अपनी पुरानी आदत है। पर ऑन अ सीरियस नोट, ये भी तो हो सकता है कि ये इन दोनों मूवीज की जो सिमिलैरिटीज है ये कोइंसिडेंस भी हो।
नहीं, क्योंकि एक बार को मैं मान भी लेता अगर मूवी के जो आइडिया है वो सिर्फ सिमिलर होता, मगर koi mil gaya के कुछ सीन्स जो हैं वो ई टी द एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल के कार्बन कॉपी महसूस होते हैं।
तो इसका मतलब मूवीज के राइटर्स ही कॉपी राइटर्स नहीं, डायरेक्टर भी कॉपी डायरेक्टर्स थे।
मजाक अगेन I guess.
तुम्हें ये सब मजाक लग रहा है? अरे घबराओ मत, मजाक ही कर रहा था। हाँ तो कौन से सीन्स कॉपीड है ईटी द एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल से?
वो सीन्स जिसमें एलियन क्राफ्ट की लैंडिंग के बाद एलियन उतर रहे होते हैं तो एक एलियन की उंगलियों की सिल्वेट दिखाई जाती है। ये सीन जैसा का तैसा उठा लिया गया है, ये देखो।
हाँ हाँ, ये वाला एलियन तो अनमैरिड है क्योंकि इसने रिंग नहीं पहनी है।
एनीवेज, ईटी द एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल में एलियट जो होता है वो ईटी को अपने आउट हाउस में छुपाता है और koi mil gaya में ऋतिक जादू को अपने आउट हाउस में छुपाता है।
Well but that can't be a coincidence.
Exactly.
नहीं, मेरा मतलब है कि उस एलियन की उंगली दिखाना जो अनमैरिड है, ये एक कोइंसिडेंस नहीं हो सकता। मुझे लगता है कि सारे एलियंस ही अनमैरिड थे।
अरे यार,
Just joking bro, please continue यार।
और koi mil gaya में रोहित की मदर जब रोहित को जादू के साथ देखती है तो उसका रिस्पॉन्स वैसा ही होता है जैसा एलियट की मदर का एलियट को ईटी के साथ देखकर होता है।
हाँ तो पक्का ये कोइंसिडेंस नहीं हो सकता। क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रहे हो? इस बार मैं सीरियस हूँ।
फिर ठीक है। वैसे इन्होंने एक सीन सैम रैमी की 2002 में आई स्पाइडरमैन 1 से भी उठाया है।
स्पाइडरमैन से? कौन सा सीन उठाया स्पाइडरमैन से?
वो सीन याद है तुम्हें जब जादू रोहित को पावर्स देता है और वो अगली सुबह उठता है और उठते ही चश्मा लगाता है तो उसे कुछ दिखता ही नहीं है। ये वाला सीन थोड़ा चेंज किया गया है। बाकी अगर तुमने स्पाइडरमैन 1 देखी है तो तुम अपने आप बता सकते हो कि ये कॉपीड है।
हाँ यार, याद तो आ रहा है वो सीन वैसे ही है सेम।
और जब हम अगर बात कर ही रहे हैं तो मैं तुम्हें बता देता हूँ कि यार ये मूवी जो है ना उसमें एक फैक्चुअल मिस्टेक है।
हाँ हाँ पता है, koi mil gaya हमें Hrithik Roshan के दो अंगूठे दिखाए गए, यही ना?
अरे यार ये नहीं, फैक्चुअल मिस्टेक ये है कि रोहित के पापा जो होते हैं वो स्पेस में साउंड वेव्स भेजकर एलियंस को कांटेक्ट करते हैं, लेकिन actually according to basic physics sound waves जो होती हैं वो स्पेस में ट्रैवल ही नहीं कर सकती हैं। तो अगर इस फैक्ट को कंसीडर किया जाए तो पूरी मूवी बेसलेस है। और भाई साहब ऋतिक के रियल में दो अंगूठे हैं।
यार अंगूठे तो मेरे भी दो हैं।
ये क्या कर रहे हो, गेम खेल रहे हो?
यार गेम से याद आया, ये बताओ सबसे हिस्टोरिक बास्केटबॉल टूर्नामेंट किसके बीच में हुआ था?
ये koi mil gaya के बीच में ये कहां से आ गया?
अरे यार कसौली टाइगर्स वर्सेस पांडवास के बीच में, भूल गए क्या?
बे भाई मैं जा रहा हूँ,
अरे यार बैठो भाई, अभी तो क्रिश की बात करनी है प्लीज।
मैं सिग्नल भेजने जा रहा हूँ।
कौन सा सिग्नल भाई, कौन सा?
मम्मी मुझे खरगोश का अचार खाना है।